डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो वो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। डियर व्यूअर्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है typhoid fever और typhoid fever में आज जो चीज़ें हम कवर करेंगे वो है introduction, causes, transmission, symptoms of typhoid, complications, diagnosis, treatment और प्रिवेंशन पर बात होगी typhoid fever की। तो डियर व्यूअर्स, चलते हैं और स्टार्ट करते हैं typhoid fever. डियर व्यूअर्स, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि typhoid fever है क्या। बेसिकली typhoid fever एक ज़िंदगी को नुकसान पहुंचाने वाली बैक्टीरियल बीमारी है। अगर इसका इलाज वक्त पर ना किया जाए तो इसकी वजह से इंसान की जान जा सकती है। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि typhoid fever किस वजह से होता है। तो एक बैक्टीरिया है जिसे salmonella typhi कहा जाता है, उसकी वजह से होता है, जो कि एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है। और अगर इसकी शक्ल की हम बात करें तो ये रॉड शेप होता है, बेसिलाई शेप होता है। ये बैक्टीरिया इंसान के स्टूल या फीसेस में एक्सक्रीट होता है और जाकर फिर पानी को और खुराकी अशिया को ये फिर कंटामिनेट करता है। डियर व्यूअर्स, ये बैक्टीरिया किन रास्तों की मदद से इंसान के जिस्म में मुंतकिल होता है? तो दो ही वजह हैं। एक है कंटामिनेटेड फूड, वो खुराक जो इस बैक्टीरिया की वजह से कंटामिनेट हो गई हो, और कंटामिनेटेड वाटर यानी वो पानी जिसमें ये बैक्टीरिया मौजूद हो। तो इन दो सोर्सेज से इंसान के जिस्म में साल्मोनेला बैक्टीरिया इंटर होता है और typhoid की बीमारी फिर काज करता है। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि इस बीमारी के typhoid fever के अलामात क्या होती हैं इंसान के जिस्म में। तो सबसे पहली जो अलामत है वो है बुखार, इसके अलावा खुश्क खांसी, गले में दर्द होता है, सर दर्द होता है, जिस्म में कमज़ोरी पैदा हो जाती है, मरीज़ का पेट ख़राब रहता है, मैदे में दर्द होता है या फिर मरीज़ को कब्ज़ रहता है, जो मसल्स हैं उसमें दर्द होता है, मरीज़ को पसीना बहुत ज़्यादा आता है, वज़न कम हो रहा होता है मरीज़ का और मरीज़ को भूख नहीं लगती। इसके अलावा स्किन पर, जिल्द पर रैशेज़ जो हैं वो नमूदार हो जाती हैं रेड टाइप की। डियर व्यूअर्स, अगर typhoid fever का इलाज वक्त पर ना किया जाए तो जिस्म के अंदर कुछ पेचीदगियां पैदा हो जाती हैं बाद में, जिसे कॉम्प्लिकेशंस कहा जाता है। तो वो कॉम्प्लिकेशंस हैं hallucinations, delirium, endocarditis, myocarditis, pancreatitis, pneumonia, meningitis, sepsis या फिर आंतों के अंदर ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है और या फिर आंतों में सुराख हो जाते हैं। तो ये कॉम्प्लिकेशंस हैं यानी पेचीदगियां हैं जो कि अगर इलाज वक्त पर ना किया जाए तो ये कॉम्प्लिकेशंस भी वक्त के साथ साथ पैदा हो जाती हैं मरीज़ के जिस्म में। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे तशख़ीस पर, जो कि बहुत अहम है कि typhoid के लिए कौन सी तशख़ीस की जाती है लेबॉर्ट्रीज़ में। तो सबसे पहले नंबर पर है ब्लड कल्चर किया जाता है, stool culture किया जा सकता है, यूरिन कल्चर किया जा सकता है, bone marrow culture किया जा सकता है, ELISA टेस्ट किया जा सकता है ब्लड से सीरम निकाल कर जिसमें आईजीएम और आईजीजी चेक किया जाता है। आईसीटी typhoid किया जाता है जो कि स्ट्रिप मेथड है, डिवाइस मेथड है जिसमें आईजीएम और आईजीजी चेक किया जाता है, लेकिन आजकल ये टेक्निक यूज़ बिल्कुल नहीं होती, ये बंद कर दी गई है आईसीटी मेथड को, क्योंकि इसमें जो क्रॉस रिएक्शंस हैं उसके चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसलिए ये टेस्ट अभी नहीं किया जाता। और इसके अलावा widal test जो है वो भी किया जा सकता है typhoid के लिए, लेकिन widal test भी अभी तकरीबन दुनिया से ख़त्म कर दिया गया है क्योंकि फॉल्स पॉजिटिव इसमें भी बहुत ज़्यादा आते थे, तो इसलिए ये यूज़ नहीं किया जाता। डियर व्यूअर्स, अभी बात करें कि इन टेस्ट में से सबसे अहम टेस्ट कौन सा है, तो वैसे जनरली जो bone marrow culture है तो वो typhoid के लिए बहुत सेंसिटिव और बहुत स्पेसिफिक समझा जाता है, लेकिन ये प्रोसेस थोड़ा लंबा होता है और तकलीफ़देह होता है, तो इसलिए ये इतना नहीं किया जाता। अलबत्ता इनमें से जो टेस्ट कॉमनली किए जाते हैं और जो थोड़े स्पेसिफिक हैं तो वो ब्लड कल्चर है, स्टूल कल्चर है और ELISA, आईजीएम और आईजीजी के लिए अगर हो तो काफ़ी बेहतर होता है typhoid fever के डायग्नोसिस में। डियर व्यूअर्स, अगर इलाज पर बात करें कि कौन सी दवाइयाँ इसके लिए दी जाती हैं, तो जो सबसे आम तौर पर दवाई दी जाती है जिसका असर भी होता है, मुअस्सर भी होती है, वो एंटीबायोटिक, तो वो सिप्रोफ्लॉक्सासिन है। इसके अलावा सेफ्ट्राक्सोन भी दी जाती है और अगर इनसे ना हो तो ओफ्लॉक्सासिन भी दी जाती है, या फिर कल्चर के बाद जो सेंसिटिविटी का रिज़ल्ट आता है तो उसके बाद जो ड्रग सेंसिटिव होती है तो वो फिर रिकमेंड की जाती है मरीज़ के लिए। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि इस बीमारी से ख़ुद को कैसे बचा सकते हैं, तो कुछ तरीके हैं जिसमें से है वैक्सीन, और वैक्सीन अवेलेबल है typhoid के लिए। अगर वैक्सीन टाइम पर की जाए तो मखसूस वक्त के लिए इस बीमारी से बचा जा सकता है। इसके अलावा पानी हमेशा बोतल वाला इस्तेमाल करें या पानी को उबालें और फिर ठंडा करके वो इस्तेमाल करें। अगर बाज़ार वगैरह में आप कभी भी खाना खाना जाएं तो कोशिश करें कि गर्म खाना खाएं और गर्म खाना यूज़ करें। इसके अलावा जो सब्जियां और फ्रूट्स आप बाज़ार से लाते हैं तो उसको अच्छी तरह से धोएं और धोने के बाद फिर उसे इस्तेमाल करें तो इस बीमारी से बचा जा सकता है। Thank you so much dear viewers for watching MLT Hub with Kamran. उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, MLT Hub with Kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।